बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलें शुरू करते हैं कि सबसे पहले हमने dubai health authority की जो है रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कैसे करना है, टेस्ट डेट कैसे लेनी है। बहुत ही सिंपल तरीका है। आपने गूगल में जाना है, यहाँ पर आपने सर्च करना है DHA login को, ओके। उसके बाद आपने dubai health authority पे जाना है और यहाँ, ठीक है। जब आप यहाँ पर पहुँच गए तो इस तरह से आएगा आपका डैशबोर्ड। आपने क्या करना है, इसको नीचे की तरफ स्लाइड करना है और आपने आ जाना है यहाँ पे विज़िट sheryan गेट के ऊपर। विज़िट sheryan गेट पर आप आए, उसके बाद आपने ये नया पेज आएगा, इसमें आपने क्या करना है, प्रोफेशनल्स में जाना है। प्रोफेशनल्स में जाकर फिर आपने इसको स्लाइड करना है और आपने आना है सेल्फ़ असेसमेंट टूल पर। सेल्फ़ असेसमेंट टूल पर आ गए आप। उसके बाद आपने क्या करना है कि ये अब पूरा प्रोफेशनल लाइसेंसिंग प्रोग्राम के स्टेप्स दिए हुए हैं। उसके बाद आपने सीधा आ जाना है नीचे, ये यहाँ पे सबसे नीचे इधर start the self assessment, okay. Self assessment start आपने कर दी। उसके बाद आपने क्या किया, which category are you applying for. जैसा कि मैं pharmacist हूँ तो आपने अपना pharmacist जो है वो सिलेक्ट करता है अलाइड हेल्थ को। अलाइड हेल्थ को सिलेक्ट किया, उसके बाद आपने नेक्स्ट करना है। What title are you applying for, आपने आ जाना है अपना pharmacist पर, ठीक है। ये आ गया pharmacist, ओके। उसके बाद आपने जाना है नेक्स्ट आ जाता है what is your specialization. Pharmacist आपने सेलेक्ट किया तो आपका pharmacy आ जाएगा। नेक्स्ट आपके आ जाए कंट्री लिखना है जिसके आपके पास नेशनैलिटी है। उसके बाद next, next which degree do you hold relevant to this position. आपके पास कौन सी है जो आपके कंट्री में जो भी कहा जाता है, कहीं पे डॉक्टर ऑफ pharmacy कहते हैं, हमारे पाकिस्तान में इसको फार्म डी कहा जाता है, तो फार्म डी सेलेक्ट करना है और next which country do you complete your degree. Degree किस कंप्लीट कंट्री में किया है कंप्लीट, आपने अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद नेक्स्ट। और स्टार्ट ऑफ द डिग्री क्या है आपका, तो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करना है ईयर आपका हमारा था 2012, 2012 दिसंबर में सेशन हमारा स्टार्ट हुआ था, जो भी डेट रखा, ठीक है। उसके बाद एंड डेट आपके कौन सी थी, आपने आना है 2017 में हुई थी, वो आपकी डीएमसी के ऊपर डिटेल मार्क्स शीट जो है, जो उसके ऊपर जो आपका लिखा हुआ है ना, उसको आपने सेलेक्ट करना है डेट। जो डीएमसी के हमारी लिखी हुई है वो 26 लिखी हुई है, ठीक है, 26/12/2017, ओके। उसके बाद नेक्स्ट, You want to add the relevant experience, जी बिल्कुल एक्सपीरियंस, ओके यहाँ पे। और उसके बाद स्टार्ट डेट एक्सपीरियंस की। एक्सपीरियंस लेटर के बारे में एक चीज़ याद रखनी है कि टेस्ट के टेस्ट के दरमियान और एंड डेट ऑफ जो एक्सपीरियंस लेटर है उसके दरमियान मोर देन सिक्स मंथ का डिफरेंस नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट डेट हम रख लेते हैं जनाब, और मिनिमम दो साल का होना चाहिए। 2018 से स्टार्ट कर लेते हैं जनाब, अगस्त में कोई भी डेट रख लें और दिसंबर की हम सेलेक्ट कर लेते हैं, आज की कर लें कोई मसला नहीं है, ठीक है। आज उन्नीस है तो आज हम उन्नीस की कर लेते हैं, ठीक है। ये नेक्स्ट पे चले गए। Where did you complete your experience, अपना कंट्री सेलेक्ट करें आप जिसमें आपने किया है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाएं, नेक्स्ट आ जाएं। अदर एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, ओके, हम अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इस तरह का आपके पास आ जाएगा, I am from Pakistan applying to this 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 आपका आ जाएगा। Get results, okay, get results में आ गया Mohammad Huzaifa, you are eligible to become a registered health care professional as a pharmacist, ये आपके पास इस तरह से लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जाना है यहाँ पे गेट रजिस्टर्ड पे, अगेन इधर आपने क्लिक करना है, आपके पास आ जाएगा ये इस तरह का पेज। उसके बाद आपने इसको कंफर्म करना है ऐसे, और go to data flow. Data flow में आप जैसे ही जाएंगे, यहाँ पे मेरा आईडी पहले से रजिस्टर हुआ हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर आप आपके लिए क्या होगा कि आपने उसको रजिस्टर करना है, रजिस्टर हेयर, यहाँ पे इस तरह से जाना है आपने। ये इधर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम वो वही लिखना है जो सेम टू सेम आपका इधर लिखा हुआ है, ये जैसे ये लिखा हुआ है Muhammad huzaifa, ठीक है। इधर सेम सेम आपने यही लिखना है, ठीक है, Muhammad huzaifa। उसके बाद आपने अपना email ID, email ID confirm करना है और D H A unique I D अपना लिखना है। D H A unique I D जो होता है वो ये होता है, ठीक है, ये लिखा है D H A I D, इसको D H A unique I D कहते हैं। उसके बाद आपने इस पेज का ये आपका वो डाटा फ्लो की आपको एक मेल आ जाएगी, वो आपका प्रोसीजर तब स्टार्ट होगा जब आपने क्या कहते हैं टेस्ट आपका पास होगा। उसके बाद डाटा फ्लो, उसके ऊपर मैं आप दोबारा वीडियो बनाऊंगा एक, वो डाटा फ्लो का प्रोसीजर भी बहुत आसान है, वो आपको मैं समझा दूँ। मैंने एक्चुअल में पास किया हुआ है तो इसलिए वो सारा शो करा रहा है। आपने गो टू प्रोमेट्रिक में जाना है, गो टू प्रोमेट्रिक में जाके आपने क्या करना है, स्केड्यूल में जाना है। आपने यहाँ पर स्केड्यूल में जाना है। स्केड्यूल में जाने से पहले आपने एक काम करना है, इसको स्केड्यूल को छोड़ दें, आपने यहाँ पे जाना है जनरेट द एलिजिबिलिटी, ठीक है। आपने जनरेट द एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है, आपने अपना D H A unique I D यहाँ पे डालना है, कैटेगरी आपने अलाइड हेल्थ सेलेक्ट करना है, टाइटल आपने अपना pharmacist सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट your option pharmacy, और उसके बाद इसको जनरेट करना है। जनरेट जैसे ही आप करेंगे तो आपका वो एक एलिजिबिलिटी आईडी आ जाएगा, ठीक है। उस एलिजिबिलिटी आईडी को आपने आप जब स्केड्यूल में जाएंगे, यहाँ पर स्केड्यूल, ये प्रो स्केजुलर है, ठीक है। इधर आपने जाना है सबसे पहले यहाँ पे नीचे, उसके बाद आपने इसको कर लेना है नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे गए आपने इधर जाना है, ठीक है। आपने ये दो जो कंसेंट्स हैं इनको कंप्लीट करना है, थर्ड वाले को आपने नहीं करना क्लिक। उसके बाद आपने नेक्स्ट, ओके। ये एलिजिबिलिटी नंबर, एलिजिबिलिटी नंबर वही है जो आ, मैंने आपको बताया था कि आपने क्रिएट करना है, वो यहाँ पर डालना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर ये डालना है अपना first four character of the last name, ठीक है। लास्ट नेम के जो आपके फर्स्ट फोर करेक्टर है एलिजिबिलिटी, उसके बाद आपने सबमिट कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही आपने सबमिट करना है, आप उसके बाद ये वाला इस तरह का पेज खुलेगा, प्रो स्केजुलर एलिजिबिलिटी फॉर्मेशन। उसके बाद आपने यहाँ पे जाना है, इसको आगे करना है। उसके बाद ऐड सिटी, जिसमें आप पेपर देना चाह रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर जो सेंटर है DHA का वो इस्लामाबाद में है, लाहौर में है और कराची में। तो हम सेलेक्ट कर लेते हैं लाहौर को, ये आ गया लाहौर पाकिस्तान, ठीक है। स्टार्ट डेट आपने कोई भी दस दिन की विंडो जो है वो सिलेक्ट करनी है, मतलब कि आप देना चाह रहे हैं जनवरी में देना चाह रहे हैं, जनवरी में देना चाहें फर्स्ट जनवरी से सिलेक्ट कर लें और नेक्स्ट वो आपको ख़ुद ब खुद डेट देंगे, जैसे पंद्रह जनवरी, ओके। नेक्स्ट आपने उसको आगे स्टार्ट करना है, ठीक है। ये आपके पास ये डेट्स आ जाएंगी, वो देंगे कि कौन कौन सी डेट्स को आप कर सकते हैं टेस्ट के लिए। आपने कोई भी टेस्ट, आप समझ लें हम ग्यारह जनवरी को सिलेक्ट कर रहे हैं, तो नीचे फिर वो टाइम बताएंगे किस दिन टेस्ट है, कितने बजे टेस्ट है। आपने नाइन ए एम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपने जाना है नेक्स्ट पे, इधर, ओके। इधर आप गए, यहाँ पे आपका टाइम स्टार्ट हो जाएगा। You have fifteen minutes to complete your appointment. इसके अंदर अंदर आपने सारा प्रोसेस कंप्लीट करना है, आई कंसेंट, और इसी में पेमेंट वगैरह और सब कुछ करनी है, ठीक है। उसके बाद आपने अपना रीजन सेलेक्ट करना है, पंजाब पाकिस्तान। उसके बाद सारा अपना एड्रेस लाइन वगैरह जो जो भी है आपने उसको देना है। Date of birth, country ID अपना सेलेक्ट करना है। ये सब आप सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आप नेक्स्ट पे जाएंगे। नेक्स्ट पे जाकर आपको पास सिर्फ एक पे, एक ही पेज मिलेगा, उसके अंदर पेमेंट का ऑप्शन होगा। दो सौ चालीस डॉलर जो है वो टेस्ट की जो है वो फ़ीस है, ठीक है। और फ़ीस का हमेशा याद रखना, सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड से पेमेंट होती है, सिर्फ क्रेडिट कार्ड से और किसी भी कार्ड से नहीं। वीज़ा हो, पास वीज़ा क्रेडिट कार्ड हो सकता है, ठीक है, मास्टर कार्ड हो सकता है, इन्हीं से होती है, बाकी डेबिट कार्ड से नहीं होती, सिर्फ़ और सिर्फ क्रेडिट कार्ड से। तो इंशाअल्लाह बाकी की जो नेक्स्ट वीडियो है वो मैं डाटा फ़्लो अपने कैसे स्टार्ट करना है उसके ऊपर बनाऊंगा, क्योंकि जो DHA का प्रोसीजर है वो कहते हैं कि पहले आप टेस्ट दे लो उसके बाद डाटा फ़्लो स्टार्ट करो। हालांकि बाकी जो हैं हाद और MOH वगैरह जो हैं उनमें पहले जो है आपने डाटा फ़्लो कंप्लीट करना होता है और उसके बाद आपने टेस्ट देना होता है। लेकिन DHA में ऐसा नहीं है, पहले आप टेस्ट दें, टेस्ट पास करें, उसके बाद अपना डाटा फ़्लो स्टार्ट करवाएं। तो ओके, थैंक यू. इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो।